दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका स्पीक Jee News पर। दोस्तों, बीते 12-15 दिन ज़िंदगी की डायरी में बेहद बुरे दौर के रूप में गुजर चुके हैं। जब तक जीवन है तब तक ये हमें ये अवश्य बताते रहेंगे कि किसी भी महामारी के दौरान असल चुनौतियाँ होती क्या हैं। दोस्तों, ज़िंदगी कितनी कीमती है, मौत कितनी खौफनाक, वाकई समझ नहीं आ रहा कहाँ से शुरू करूँ। ऐसा इसलिए कि जो किस्सा सबका है वही अपना भी। दोस्तों, परिवार के लोगों के कोविड पॉजिटिव आने और फिर पहले ऑक्सीजन, फिर बेड और इलाज न मिल पाने ने बता दिया कि बंगाल में रैलियां करते प्रधानमंत्री न्यू इंडिया और विकास की कितनी ही बातें क्यों न कर ले, लेकिन ज़मीनी सच्चाई यही है कि एक देश के रूप में भारत को विकासशील से विकसित होने में अभी लंबा वक्त लगेगा। कहने, बताने और सुनने को तमाम बातें हैं, लेकिन उन्हें समझने के लिए मैं आपको सात साल पीछे उस दौर में ले जाना चाहता हूं जब प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार के रूप में मैंने और तमाम लोगों ने न केवल नरेंद्र मोदी को देखा बल्कि उनकी देश हित में बदलाव से लबरेज बातें भी सुनी। लगा कि इस आदमी में विज़न है और शायद यही वो शख्स है जो देश को आगे ले जा सकता है। 2019 के आम चुनाव हुए, देश ने कांग्रेस पार्टी और उसकी नीतियों को सिरे से खारिज कर दिया और देश के प्रधानमंत्री के रूप में हमने नरेंद्र मोदी को देखा। 2014 से 2019 तक तमाम आरोप और प्रत्यारोपों के बीच पाँच साल बीते। 2019 के मुद्दे अलग थे, मगर देश ने पिछली बातों को भूलकर पुनः नरेंद्र मोदी को मौका दिया और उन्होंने दोबारा प्रधानमंत्री पद की शपथ ली। 2019 के बाद जब साल 2020 आया, लोगों ने हर बार की तरह पूरे हर्ष और उल्लास के साथ नया साल का स्वागत किया, मगर किसे पता था कि 2020 न केवल भारत बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक मनहूस साल होगा। जनवरी 2020 में भारत में कोरोना वायरस का पहला मामला केरल से आया। पहली मौत देश की राजधानी दिल्ली के जनकपुरी में हुई। मार्च में पहले जनता कर्फ्यू, फिर संपूर्ण लॉकडाउन लगा। इन सब के बीच देश ने कई मंजर भी देखे, जिसमें अगर जनता के थाली बजाने और दिए जलाने की चर्चा होगी तो वहीं जिक्र कई सौ किलोमीटर पैदल चल अपने घर पहुंचने वाले प्रवासी मजदूरों का भी होगा।
साथ ही चर्चा उन कुकिंग स्किल्स की भी होगी जिसमें यूट्यूब की बदौलत देश का हर वो नागरिक जो कोरोना वायरस से बचा वो सेफ था। 2020 कैसे गुजरा किसी से छिपा नहीं है। अच्छा, चूंकि सरकार और पीएम मोदी खुद इस बात को पहले ही कह चुके थे कि अब हमें कोरोना के साथ ही जीना है, तो देश को लगा कि चीज़ें नॉर्मल हो गई हैं। 2021 आते आते सरकार की रजामंदी के बाद देश में तमाम लॉक्ड चीज़ों को अनलॉक कर दिया गया। वो बाजार, शॉपिंग कॉम्प्लेक्स, मॉल, रेस्टोरेंट जो कोरोना के खौफ में ज़िंदगी जी रहे थे, पुनः गुलजार हो गए। बाज़ारों में रौनक लौटी, जिसे देखने के लिए न जाने कितनी आंखें तरस गई थीं। जैसा हम भारतीयों का स्वभाव है, हमने छूट के बाद खूब मौज मस्ती की और नतीजा है कोरोना की दूसरी लहर, जो पूर्व के मुकाबले कहीं ज़्यादा विकराल, कहीं अधिक निष्ठुर और जानलेवा है। आप देश में कहीं भी चले जाइए, लोग त्राही त्राही कर रहे हैं। और इससे भी ज़्यादा दुर्भाग्यपूर्ण ये है कि हमें अपने नेताओं, चाहे वो देश के प्रधानमंत्री हों या फिर अलग-अलग सूबों के मुख्यमंत्री, ट्विटर पर सब झूठे आश्वासन मिल रहे हैं। जैसा पेचीदा हालात हैं हमारे लिए ये कहना अतिशयोक्ति नहीं है कि भले ही वास्तव में कुछ भी ठीक न हो, लेकिन उधर ट्विटर पर अपने ट्वीट्स के जरिए नेताओं ने बता दिया कि देश में सब कुछ ठीक है और कोई भी मरीज इलाज के अभाव में नहीं मरेगा। मगर क्या ऐसा है? क्या यही सच्चाई है? क्या देश में सब ठीक है? क्या इन मुश्किल हालात में सभी को दवा, ऑक्सीजन, बेड मुहैया हो पा रहा है? मैं कहीं और का तो नहीं जानता, लेकिन utter pradesh की राजधानी लखनऊ में ऐसा बिल्कुल नहीं है। लखनऊ में लोग मर रहे हैं और ट्विटर पर सब कुछ ओके बताने वाले सूबे के मुखिया इस मुश्किल वक्त में हाथ पर हाथ धरे बैठे हैं। बात आगे बढ़ाने से पहले ये बताना बेहद ज़रूरी है कि इस लेख का उद्देश्य भाजपा के खिलाफ प्रोपेगेंडा फैलाना और यूपी के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath के खिलाफ एजेंडा चलाना नहीं है। उद्देश्य उस हकीकत को बताना है जहां अस्पताल के आईसीयू में भर्ती सिर्फ इसलिए मर रहा है क्योंकि वहां ऑक्सीजन खत्म हो गई है और उसके बूढ़े माँ-बाप कोई 100 किलो का जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर अपने कंधे पर ढो नहीं सकते, या फिर वो स्थिति कि मरीज सड़क पर सिर्फ इसलिए जान दे देता है कि एम्बुलेंस को मरीज लेकर इंदिरा नगर से मेडिकल कॉलेज पहुंचना था, उसका ड्राइवर उतने पैसे मांग लेता है जिसे देना एक गरीब के बस की बात नहीं है। जैसा कि हमने आपको बताया है, कहने बताने और सुनने को बहुत कुछ है, लेकिन जान लीजिए, चाहे वो राजधानी लखनऊ का भैंसा कुंड और गुलाला घाट हो या फिर ऐशबाज और नक्खास के कब्रिस्तान, इतनी लाशें हैं शहर में कि उन्हें देखकर शायद पत्थर दिल भी पिघल कर मोम हो जाए। लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। जैसी हालत शहर की है, कहीं तीमारदार अपने मरीज के लिए बेड, ऑक्सीजन और ज़रूरी दवाइयाँ खोज रहा है तो कहीं शमशान और कब्रिस्तान के बाहर टोकन पकड़े आदमी इस इंतज़ार में है कि जल्दी से उससे बॉडी का अंतिम संस्कार हो जाए जिसे लेकर वो आया है। भले ही शासनादेश में लखनऊ के लोगों को बेड और ऑक्सीजन भरपूर मिल रही हो, लेकिन चाहे सरकारी हो या गैर सरकारी, किसी भी अस्पताल का रुख कर लीजिए, हकीकत और रोते बिलखते गिड़गिड़ाते परिजन आपके सामने होंगे। जिनको किसी जुगाड़ में बेड मिल गया उनकी किस्मत, वरना आम आदमी तो पैदा ही हुआ है अस्पताल के बाहर तड़प के मरने के लिए। आगे मैं आपको बहुत कुछ बताऊंगा, मगर उससे पहले मैं एक बार फिर देश के प्रधानमंत्री 2020 में राष्ट्र के नाम संबोधन में उनके द्वारा बताई गई दो बातों का जिक्र करूंगा। 2020 में राष्ट्र को संदेश देते हुए पीएम ने आत्मनिर्भर होने और आपदा में अवसर की बातें कही थीं। पीएम मोदी के द्वारा कहे शब्दों के वो अर्थ जो हमें 2020 में समझ नहीं आए, आज 2021 में हमें बखूबी समझ आ रहे हैं। बात सिर्फ यूपी की राजधानी लखनऊ की नहीं है, सूबे में वाराणसी, कानपुर, प्रयागराज, हरदोई, सीतापुर कहीं भी चले जाइए, एक बड़ा वर्ग है जो कालाबाजारी में लिप्त है और जमकर आपदा में अवसर तलाश रहा है। चाहे अस्पताल हो, डॉक्टर हो, मेडिकल स्टोर वाले हो, मदद के नाम पर सिक्योरिटी रखवाकर ऑक्सीजन सिलेंडर उपलब्ध कराने वाले हों, बहती गंगा में लोग हाथ धो रहे हैं और बस धोते ही जा रहे हैं। बात आपदा में अवसर की चली है तो हम इस समय देश में चर्चित कुछ दवाओं जैसे रेमडेसिविर, टॉक्लिजुमैब का जिक्र ज़रूर करना चाहेंगे। राजधानी दिल्ली समेत तमाम शहरों में रेमडेसिविर जहां सत्तर हजार तक बिकी, वहीं टॉक्लिजुमैब को आपदा में अवसर तलाशने वाले डेढ़ लाख में अरेंज करा रहे हैं। बाकी बात ऑक्सीजन सिलेंडर की हुई है तो ये भी मुंह मांगी कीमतों पर बिक रहा है और वर्तमान में जंबो ऑक्सीजन सिलेंडर की कीमत पचास हज़ार से नब्बे हज़ार के बीच है। वहीं बात सिलेंडर में लगने वाले किट की हो तो वो किट अभी एक महीने पहले आठ सौ रुपये में बिक रही थी, आज दस हज़ार देने पर भी नहीं उपलब्ध है। ऐसा ही कुछ मिलता जुलता हाल ऑक्सीजन कंसंट्रेटर मशीन का है। पाँच लीटर ऑक्सीजन देने वाली पचास से पचपन हज़ार की मशीन एक सवा लाख में बुक हो रही है, वो भी एडवांस में। महीने मशीन के मद्देनज़र दिलचस्प बात यह है कि मशीन उपलब्ध कब होगी इसकी जानकारी न तो मरीज के तीमारदार को है और न ही उसे जो कालाबाजारी करते हुए डिवाइस उपलब्ध करा रहा है। अब इसे विडंबना कहें या कुछ और, कोविड की इस दूसरी लहर के बीच सरकारी मदद या तो मिल नहीं रही या फिर वो न के बराबर है। ऐसे में तमाम लोग हमारे बीच ऐसे भी हैं जो मरीज को दवाइयों से लेकर ऑक्सीजन सिलेंडर, एम्बुलेंस मुहैया करा रहे थे, मगर अब खौफ में ज़िंदगी जी रहे हैं। कारण सरकार का इन्हें गिरफ्तार कराना, इन पर रासुका लगाना। वो लोग जिन्हें ये बात झूठ लग रही है वो जौनपुर के उस व्यक्ति को देख सकते हैं जो था पेशे से एम्बुलेंस ड्राइवर, मगर जिसे परेशान लोगों की परेशानी देखी न गई और वो मदद के लिए सामने आया। युवक का ये अंदाज सीएमएस को पसंद नहीं आया और उन्होंने युवक पर गंभीर धाराओं में केस दर्ज करा दिया। हम में से तमाम लोग ऐसे हैं जिन्होंने कोविड की इस दूसरी लहर में किसी अपने को खोया है। वो तमाम लोग शायद हमारे बीच होते यदि सिस्टम उनको उनकी बीमारियों को गंभीरता से लेता। कहा यही जा रहा है कि इस दूसरी लहर का पीक आना अभी बाकी है। यदि ऐसा है तो खुद सोचिए, यदि स्थिति आज इतनी विकराल है तो तब क्या होगा जब पीक आएगा। कोविड की दूसरी लहर कब जाती है, जाती भी है या नहीं, इसके बारे में अभी से कुछ कहना जल्दबाजी है, मगर जिस चीज़ को कहकर मैं अपने द्वारा कही तमाम बातों को विराम दूंगा वो ये कि अपना और अपने परिजनों का न केवल ख्याल रखें बल्कि सकारात्मक रहें। सकारात्मक होकर ही एक देश के रूप में हम कोरोना वायरस को इस जंग में परास्त कर सकते हैं।
अंत में बस इतना ही कि चाहे वो पीएम मोदी हों या फिर Yogi Adityanath, तमाम हुक्मरानों को गोस्वामी तुलसीदास की उस बात को याद रखना चाहिए जिसमें उन्होंने बहुत पहले कहा था कि जासु राज प्रिय प्रजा दुखारी, सो निपु अवसी नरक अधिकारी। दोस्तों, आपको हमारी ये खबर पसंद आई हो तो लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करें। हमारी खबर पर बने रहने के लिए धन्यवाद।